हेलो इस्टुडेंट्स आर्पी पबिलिक स्कूल जोग ठेर के यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आपको फिजिक्स में आज एक नए टॉपिक सिखाने जा रहा हूँ टॉपिक का नाम है प्रतीरोधों का स्रिणी करम एवं समांतर करम सही हो इससे क्या होगा हमारे नुमेरिकल सॉल्व होंगे क्योंकि नुमेरिकल में इस तरह को पूछा जाता है कि स्रिणी करम सही हो जन पूछ लेगा वो समांतर करम सही हो जन पूछ लेगा तो नुमेरिकल की दृष्टी से भी और डेरिविशन की दृष्टी दोनों से ही इंपोड तो सबसे पहला टॉपिक हम कॉन सा एज हमुठाते हैं समांतर करम पहले है तो सबसे पहले करम संहीं कि इसनी है कि रम सही हो जन अब आप से ये क्या होता है मैं आपको जोड़ना सिखाऊंगा तो सबसे पहले हमने क्या करा तीन पिर्तिरोद माल लिए एक पिर्तिरोद ये हो गया दूसरा पिर्तिरोद ये हो गया और तीसरा पिर्तिरोद ये हो गया इस प्रतीरोध के दो सिरे हो गईma मैं आपको समझाता हूं इससे ही को गई ने सबके देखिए आप धियान से प्रतीरोध के दो साइट्स हो गई इस पिर्तिरोध की भी दो साइड हो गई है इस पिर्तिरोध की भी दो साइड हो गई हमने आपस में यहां जॉइन कर दिया यहां जॉइन कर दिया यहां जॉइन लगे हुए है इनको हमने sold कर दिया है या फिर हमने गुमा के ahead दिया है आप ऐसे समझ सकते हैं अब इसका एक point बचेगा और एक point इसका बचेगा इन दोनों को हमने क्या करा sale से connect कर दिया किसी source energy source से connect कर दिया DC तो ये हमने connect कर दिया sale का sign बनाते हैं ये तो AC का हो गया ये हो गया हमारा ये हमने जोड दिये अब देखो इसका plus होगा और इसका minus होगा plus से current निकलता है चला साब current चला ये चला current आई यहाँ पहुचा आई तो इसे भी आई मिलेगा आगे पहुचा इसे भी आई मिलेगा आगे पहुचा current I, यहां आगया, यह भी आई, और फिर से दिखिए, पिलस से चला था, मैनस में आगया, चलो, अब voltage इसमें किता होगा, voltage होगा इसमें B, भैस सेल का कोई एक अपना voltage होता है, इस सेल का कोई EMF होता है, तो सेल का जो EMF होगा, वो सब यहां drop होता जाएगा, यहां पर potential difference अलग आएगा, यहां पर potential difference अलग आएगा, अलग अलग difference सो करेगा, तो इसमें सो करेगा B1, इसमें सो करेगा B2, इसमें सो करेगा B3, अभी इन सब का sum इसके बराबर रहेगा, इसको हम क्या नाम देदें R1, इसको क्या नाम दे दें R2 इसको क्या नाम दे दें R3 क्योंकि resistance को तो इसी नाम से पकारते हैं तो अगर हम सारे इसमें क्या है नोट पॉइंट क्या है इसका नोट पॉइंट क्या है देखी नोट पॉइंट ध्यान दें इसमें सबसे ज़्यादा जो महत्पूर्ण बात है नोट पॉइंट इसका ये है कि current same रहती है current divide नहीं होती तो ये लिख लो current divide नहीं होती है ये आपको पता होना चाहिए क्या divide होता है voltage divide होता है b b का b का विभाजन होता है b का विभाजन होता है तो b विभाजन हो गया लेकिन अब जब विभाजन रहेगा तो इसी के बराबर तो b बराबर आपका formula बनेगा b1 plus b2 plus b3 अब आप को वे सर्थ 3 से ज़्यादा होते हैं तो plus करके और dot dot करके बढ़ा देते हैं लेकिन हमारे में तीन है अब इसके अंदर क्या छिपा है ओम के नियम से इसके अंदर छिपा है i r इसके अंदर i r 1 इसके अंदर i r 2 इसके अंदर i r 3 अब आपको सर r कहां से आया तो इन सब का मिला हुआ रूप हमने r माल लिया इन सब की जगए एक बड़ा सर रिजिस्टेंस माल लिया इन सब को r 1, r 2, r 3 को सब को मिला के r रिजिस्टेंस माला है तब लिखा है हमने r आप देखिए इधर से i common हो गया तो अंदर क्या बचा r 1 plus r 2 plus r 3 और i r अब i तो कटगया तो r वराबर क्या फारमल निकल का है r वराबर निकल का है r 1 plus r 2 plus r 3 अब आपको बचर 4 होते तो 4 आज़ाते एक और बढ़ जाता 5 होते एक और बढ़ जाता सौ होते तो ऐसे बढ़ता चला जाता तो इस तरह से हमने ये टॉपिक बता दिया स्रणी करम को हमने ये माल लिया अब हम समांतर करम बताते है बी टॉपिक उसको हमने नाम दे दिया बी और हमने यह लिख दिया समांतर करम सही हो जन समांतर करम सही हो जन दीपा बली पे जो हम जालर बगएरा लगाते हैं डेकोरेशन के लिए वो इसी क्रम में होती है तो डेकोरेशन के लिए की गई जालरों का काम वो इसी क्रम में होता है और जो घरों की बाइरिंग होती है जैसे हमारे घर में पंखा होता है tube light होती है fridge होती है cooler होता है वो सब इस क्रम में होता है समांतर क्रम में तो ये knowledge के लिए हमने बात बता दी है आपको आप देखें समांतर क्रम क्या होता है एक resistance फिर उसके नीचे दूसरा resistance आएगा कहने का मतलब समझ गए आप उस तरही के सथ नहीं है ये उठा के हमने आगे जोड़ दी थी और फिर तीसरी वाली आगे जोड़ दी थी अभी देखें और समझ में आएगा आपके देखो उसमें भी तीन थी लेकिन उसमें हमने ऐसे जोड़ा था इसे उठाओ यहां रखो इसे उठाओ यहां रखो तो ऐसे जोड़ी थी तो यह स्रेनी करम आप उपन नीचे जोड़ा है तो समांतर करम अब आम समझ गया हूं में स्रेनी समांतर करम क्या होता है इनको मिला दीजिए इनको मिला दीजिए यहां से क्या करिए यह लिका लिए यहां से यह और यह ले आईए एक सेल के अंदर आप देखो यह प्लस यह माइनस यहाँ से करंट चला करंट चला आई करंट चला तीन डिरेक्ष्ण में डिवाइड होगा तो यह हो गया आई-्वन यह हो गया आई-टू, यह हो गया आई-थ्री तो करंट का distribution तेन direction यह हो गया R1 यह हो गया R2 यह हो गया R3 इसमें voltage B इसका potential difference B तो इसमें सब को B मिलेगा इसे भी B मिलेगा इसे भी B मिलेगा तो इसमें सब को B मिलना है current divide हो रहा है current का formula लगाईए यहाँ से क्या चला था I तो I बराबर क्या हो गया I1, पिलस I2, पिलस I3, पिलस I3, आप देखो, I के अंदर क्या चपा है, B बटे R, ओम के नियम से, इसके अंदर क्या चपा है, B बटे R1, इसके अंदर B बटे R2, B बटे R2, इसके अंदर B बटे R3, B कॉमन लेका काट दिया, तो B बटे R, यहां से B ले लिया, तो क्या बचा, 1 बटे R1, पिलस 1 बटे R2, पिलस 1 बटे R3, B, B कट गया, तो आगया हमारा, 1 अपॉन R, बरावर 1 अपॉन R1, पिलस 1 अपॉन R2, पिलस 1 अपॉन R3, जादा होते तो उसी में पिलस करके जोड़ दिये जाते, अब मैं यहां पर लिख दे रहा हूँ, A का सूत्र, A का सूत्र आया था, R बरावर R1, पिलस R2, पिलस R3, B का सूत्र आया है, 1 अपॉन R, बरावर 1 अपॉन R1, पिलस 1 अपॉन R2, पिलस 1 अपॉन R3, तो यह बहुत important formula है, इनको आप याद कर लेंगे, और इनकी practice भी कर ले Thank you very much.